हेलो दोस्तों, RANCHI TECHNICAL में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 13 metre H beam DP pole के बारे में। तो चलिए आज का वीडियो यहाँ पे हम शुरू करते हैं और जानकारी लेते हैं H Beam के बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये 13 मीटर का H beam pole है जो कि 33 लाइन में इसमें यूज़ किया गया है। 33 KV Line में इसका इस्तेमाल किया गया है। 33 केवी में 9 मीटर भी यूज़ होता है और इसके बाद ये 13 मीटर भी यूज़ होता है पोल। यहाँ पे आप जो गड्ढा देख रहे हैं ये पाइप अर्थिंग के लिए खो-, खोदा गया है। ये 3 मीटर का पाइप अर्थिंग यहाँ पे यूज़ होगा जो कि सेफ्टी पर्पज़ से dp pole में यूज़ किया जाता है और इसे इसके साथ कनेक्ट कर दिया जाएगा। तो जैसे कि सामान्यतः डीपी तीन टाइप के यूज़ किए जाते हैं 11 KV Line और 33 KV Line में। पहला जो होता है inline dp होता है, दूसरा एंगुलर और तीसरा Dead End dp होता है। inline dp जहाँ पे स्ट्रेट लाइन होता है वहाँ बीचों बीच में 5 पोल 7 पोल के बाद हम, अ, dp pole का यूज़ किए जा करते हैं जिसमें inline dp यूज़ किया जाता है। उसके बाद Angular dp होता है जो कि जहाँ पे टर्न करना पड़ता है, लाइन को मोड़ना पड़ता है, वहाँ पे Angular dp मतलब एंगल बना के यूज़ किया जाता है। और उसके बाद हम Dead End dp का यूज़ करते हैं। Dead End dp जहाँ पे लाइन हमारा ख़त्म हो जाता है, समाप्त हो जाता है, वहाँ पे हम Dead End dp का यूज़ करते हैं, इसलिए Dead End dp कहा जाता है। यहाँ पर जो डीपी है वो Angular dp है। 13 मीटर के H Beam का जो पोल यूज़ होता है तो उसकी जो गहराई होती है पोल को इरेक्शन करते समय, तो उसकी जो डेप्थ होती है वो 2.16 मीटर की होती है उसकी गहराई। और जो इसके लिए बेस प्लेट का यूज़ किया जाता है वो उसका लंबाई और चौड़ाई 450 एम एम होता है और उसकी मोटाई जो होती है वो 75 एम एम, 75 एम एम की होती है। और सीमेंट कंक्रीट के लिए जो मसाला तैयार किया जाता है वह one is to three is to six के रेशियो में तैयार किया जाता है। मतलब एक भाग सीमेंट का, 3 भाग बालू का और 6 भाग जो होता है वो गिट्टी का होता है। और इसमें जो मफिंग करते हैं, मफिंग करना जो होता है वो 250 एम एम उसका लंबाई होता है मफिंग का, और जो चौड़ाई होता है वो भी 250 एम एम का होता है। और 300 एम एम जो होता है वो उसका हाइट होता है। 300 एम एम मतलब लगभग 1 फीट उसकी हाइट होती है। अब जो चैनल फिटिंग होता है वो कितने हाइट पे होता है वो देख लेते हैं। ग्राउंड से जो पहला बेल्टिंग एंगल लगेगा वो 2500 एम एम पे लगता है और सेकंड बे-, बेल्टिंग एंगल जो होता है वो भी 2500 एम एम पे डिस्टेंस पे लगाया जाता है। उसके बाद वहाँ से जो टॉप चैनल के बीच का डिस्टेंस होता है वो 5833 मतलब 5833 एम एम का होता है और दोनों पोल के बीच का दूरी 1500 एम एम होता है। इसके साथ में टॉप चैनल में जो हमारा कंडक्टर लगेगा पिन इंसुलेटर के साथ, उसके बीच के आपस के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो भी 1535 एम एम का है। तो यहाँ पे पोल की जो डेप्थ है वो दो हज़ार एक सौ अड़सठ एम एम है और उसके बाद 2500 एम एम जो है बेल्टिंग एंगल का, और उसके बाद फिर 2500 सौ mm और 5833 mm इतने को ऐड करने पे तेरह हज़ार एम एम हो जाता है मतलब टोटल हमारा थर्टीन मीटर का पोल यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि इसमें कौन कौन से मटेरियल यूज़ हो रहे हैं। फर्स्ट जो है वो हमारा एच बीम है, जो कि थर्टीन मीटर का पोल है। उसके बाद इलेवन के बी डिस्क इंसुलेटर जो कि पॉलीमर का है विथ हार्डवेयर जो कि सिक्स सेट में यूज़ होगा। उसके बाद इलेवन के बी पिन इंसुलेटर जो कि पॉलीमर का बना हुआ है। फिर पिन इंसुलेटर को लगाने के लिए जो फिश प्लेट यूज़ होता है वो होगा। उसके बाद हमारा स्टे सेट जो कि फाइव सेट में होगा। उसके बाद belting angle, bracing angle, top bottom clamp for anti clamping device जिसे हम एसीडी भी कहते हैं। उसके बाद danger board with barbed wire और पाइप अर्थिंग जो है तीन मीटर का वो यूज़ होगा और उसके साथ में बेंटोनाइट पाउडर यूज़ होगा। और इसके साथ में हमारे छोटे से छोटे बड़े नट बोल्ट्स जो यूज़ होते हैं वो यूज़ होंगे। तो मेन ये सारे चीज़ इसमें यूज़ होते हैं। तो दोस्तों ये था 13 Meter pole और उसमें लगने वाले मटेरियल के बारे में वीडियो। तो मेरा वीडियो कैसा लगता है बताइएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।